नमस्कार साथियों, मेरा YouTube channel Suvidha 2010 में सादरपूर्वक अभिनंदन।
Suno sunao gyan badao पाठ 215 के माध्यम से आज बात करेंगे 20 जुलाई को घटित महत्वपूर्ण घटनाओं के साथ जन्मदिवस, पुण्यतिथि, उत्सव एवं अवसरों के बारे में।
मैं हूं Ravi Kant Bhakat.
आज के इस एपिसोड में सन 1031 से लेकर आज तक घटित महत्वपूर्ण घटनाओं को आसान और सरल शब्द में बताएंगे। साथ ही साथ ताजा तरीन घटना यानी कि Current affairs पर एक नजर डालेंगे। अंत में एक स्पेशल टॉपिक पर बात करेंगे। आज का स्पेशल टॉपिक है WhatsApp पर छोटी सी गलती पड़ सकती है भारी। जानने के लिए Video को शुरू से अंत तक ध्यान से सुने, काम करते करते सुने, आराम करते करते सुने और दूसरों को भी सुनाए, ज्ञान बढ़ाएं। सभी प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जाने वाले सामान्य ज्ञान यानी कि GK को स्ट्रॉन्ग बनाएं। आसानी से आपको, आपके आश्रिताओं को सरकारी नौकरी मिले, इसी शुभकामनाओं के साथ हर दिन की तरह शुरू करते हैं आज की सुविचार से। आज का सुविचार है आत्मसम्मानहीन व्यक्ति। आत्मसम्मानहीन व्यक्ति कभी भी किसी को भी हानि पहुंचा सकता है, इसलिए ऐसे व्यक्तियों से सावधान रहना चाहिए। इसी के साथ शुरू करते हैं देश और दुनिया के इतिहास में आज ही के दिन घटित अतीत एवं वर्तमान की महत्वपूर्ण घटनाएं। सन 1031 में रॉबर्ट द्वितीय के उत्तराधिकारी हेनरी प्रथम ने स्पेन के राजा के रूप में पदभार संभाला। सोलह सौ चौवन ईस्वी को एंग्लो पुर्तगाल संधि के तहत पुर्तगाल आयरलैंड के अधीन हुआ। सत्रह सौ इकसठ ईस्वी को माधवराव प्रथम पेशवा बने। 1810 ईस्वी को बोगोटा न्यू ग्रेनेडा, जो अब कोलंबिया के नाम से जाना जाता है, नागरिकों ने स्पेन से अलग हुए खुद को स्वतंत्र घोषित किया। 1807 ईस्वी को फ्रांस ने सावन नदी पर एक नाव अपस्ट्रीम को सफलतापूर्वक शक्ति के बाद निकेफोरेस नेइपा को नेपोलियन बोनापार्ट का पायरोलिफोर के लिए पेटेंट किया गया। यह दुनिया का पहला आंतरिक दहन इंजन था। अठारह ईस्वी को जर्मनी के खगोल शास्त्री थियोडोर ने धूमकेतु ब्रोर्सेन मैकॉफ की खोज की। अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी को हवाई में पहला टेलीफोन को हवाई में बनाया गया। अठारह सौ पचासी ईस्वी को फुटबॉल खेलना ब्रिटेन में वैध किया गया। 1903 ईस्वी को फोर्ड मोटर कंपनी ने अपनी पहली कार बाजार में उतारी। 1924 ईस्वी को खेल अकबर सेवस्की स्पोर्ट की स्थापना की गई। 1933 ईस्वी को लंदन ने यहूदी विरोधी भावना के खिलाफ पांच लाख लोगों ने रैली निकाली। 1938 ईस्वी को जापान के नाम वापिस लेने के बाद फिनलैंड को 1940 ओलंपिक खेलों को मेजबानी सौंपी गई। 1944 ईस्वी को अमेरिका ने जापान के कब्जे वाले गुआम पर हमला किया। इसी साल तानाशाह एडोल्फ हिटलर जर्मनी सेना के एक अधिकारी क्लाक्स वॉन स्टेनफबर्ग द्वारा किए गए हमले से बाल बाल बचे। उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को जॉर्डन के शाह किंग अब्दुल्ला प्रथम पर यरूशलेम में किए गए हमले में मारे गए। उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को फ्रांस के ट्यूनिया को स्वतंत्र देश घोषित किया गया। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी को फ्रांस और ट्यूनिया के बीच राजनयिक संबंध एक बार फिर से अच्छे हुए। उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को सत्रह अफ्रीकी देशों और मददगार मदागास्कर ने यूरोपियन परिषद के साथ संधि समझौते पर हस्ताक्षर किए। उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को अमेरिकी खगोलशास्त्री नील आर्मस्ट्रांग और बज एल्ड्रिन चाँद पर पहुँचने वाले पहले व्यक्ति बने। उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को तुर्की के हजारों सैनिकों ने ग्रीस की राजधानी एथेंस में चल रही बातचीत के विफल रहने पर उत्तरी साइप्रस पर हमला किया। उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को तीस्ता नदी के जल बंटवारे पर भारत बांग्लादेश में समझौता हुआ। उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी को तालिबानी फरमान के बाद केयर इंटरनेशनल और मेडिसिन सेंस फ्रंटियर्स के 250 सहायता कर्मियों को अफगानिस्तान छोड़ा। उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को you are Rao Unispace three के अध्यक्ष निर्वाचित हुए और इसी साल स्पेन में प्रथम बौद्ध स्तूप स्तूप का उद्घाटन किया गया। सन 2000 को जिम्बाब्वे की पार्लियामेंट में अपना नया सत्र शुरू किया, जिसके एक दशक में पहली बार विपक्ष को बैठने की अनुमति मिली। सन 2001 को लंदन स्टॉक एक्सचेंज सार्वजनिक किया गया। सन 2002 को उत्तर एवं दक्षिण कोरिया ने आपस में वायुयान सेवा की शुरुआत की। सन 2005 को कनाडा में समलैंगिक विवाह को कानूनी स्वीकृति दी गई और ऐसा करने वालों को चौथा देश बना। सन 2007 को पाकिस्तान के सर्वोच्च न्यायालय ने मुशर्रफ सरकार द्वारा बर्खास्त किए गए मुख्य न्यायाधीश इफ्तिखार चौधरी को पद पर पुनः बहाली का निर्णय लिया गया। सन 2008 को अमेरिकी विदेश मंत्री कॉन्डोलीजा राइस ने भारतीय अमेरिकी डॉक्टर जयंत पाटिल के प्रत्यार्पण को मंजूरी दी। सन 2012 को मैक्सिको में नयारित में एक बस हादसे में 21 लोग मारे गए और उनतीस घायल हुए। सन 2017 को रामनाथ कोविंद भारत के चौदहवें राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। सन 2019 को लालजी टंडन को मध्य प्रदेश तथा नया राज्यपाल बनाया गया और मध्य प्रदेश को मौजूदा गवर्नर आनंदीबेन पटेल को उत्तर प्रदेश भेजा गया। सन 2020 को भारतीय नौसेना ने अमेरिकी नौसेना के साथ अंडमान निकोबार के पास समुद्र में किया गया युद्धाभ्यास किया गया। सन 2020 को ही संयुक्त राज्य अमीरात ने अपने पहली मंगल मिशन को सफलतापूर्वक लॉन्च कर इतिहास रचा। लाल ग्रह के लिए अंतरिक्ष यान रवाना करने वाला अरब जगत का पहला और दुनिया का सातवां देश बना। इसी साल चीन का द्वारा हांगकांग पर नया राष्ट्रीय सुरक्षा कानून लगाने के लिए ब्रिटेन और हांगकांग के साथ अपनी प्रत्यार्पण की व्यवस्था को निलंबित कर दिया। अब उन महान व्यक्तियों को श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं जिनका जन्मदिवस आज मनाया जाता है। सन तीन सौ छप्पन ईस्वी को, यानी कि तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व महान विजेता सिकंदर का जन्म हुआ, लेकिन ये सन 1828 को गणेश वासुदेव जोशी जो सार्वजनिक कार्यकर्ता हैं, इनका जन्म दिवस है। माउंट एवरेस्ट को सबसे पहले जीतने वाले सर एडमंड हिलरी का जन्म उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ। गुलाम मोहम्मद शाह जो जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री थे, इनका जन्म 1920 को हुआ। प्रसिद्ध साहित्य शास्त्रीय गायन संगीत वादक और तबला वादक समता प्रसाद का जन्म 1921 को। हिंदी फ़िल्म के प्रसिद्ध सदाबहार अभिनेता राजेंद्र कुमार का जन्म उन्नीस सौ उनतीस को। भारतीय फ़िल्म के प्रसिद्ध एवं प्रतिभाशाली अभिनेता नासिरुद्दीन शाह का जन्म 1950 को। अरुणाचल प्रदेश के भूतपूर्व मुख्यमंत्री कलिखो पुल का जन्म उन्नीस सौ उनहत्तर को। हिंदी फ़िल्म के प्रसिद्ध अभिनेत्री ग्रेसी सिंह का जन्म 1980 को हुआ। अब उन महान व्यक्तियों को भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं जिनका पुण्यतिथि आज है। जर्मनी के गणितज्ञ बर्नार्ड रीमन का टीबी रोग के कारण निधन अठारह ईस्वी को। आधुनिक हिंदी साहित्य के शीर्ष निर्माताओं बालकृष्ण भट्ट का निधन 1914 को। आसाम राज्य के प्रथम असहयोगी एवं आसाम कांग्रेस के संस्थापकों संस्थापक चंद्रनाथ वर्मा का निधन 1922 को। गुएलमो मार्कोनी इटली का एक अन्वेषक था जिनका लंबी दूरी तक रेडियो संचार के क्षेत्र में अग्रणी भूमिका निभाई थी। इनका निधन उन्नीस को हुआ। भारत के प्रसिद्ध क्रांतिकारी बटुकेश्वर दत्त का निधन 1965 को। भारत के पहली महिला न्यायाधीश अन्ना चांडी का निधन 1966 को। पार्श्व गायिका गीता दत्त का निधन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को। ब्रिटिश सैन्य अधिकारी मीरा बेन का मीराबेन जो ब्रिटिश सैन्य अधिकारी के पुत्री थी और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी के सिद्धांत पर प्रभावित होकर खादी का प्रचार किया था, इनका निधन उन्नीस को हुआ। एक ब्रिटिश चित्रकार ड्राफ्टमैन लुइसन माइकल फ्रॉड का निधन 2011 को। भारतीय राजनीतिज्ञ सलमान खुर्शीद आलम खान का निधन 2013 को। अयोध्या बाबरी मस्जिद भूमि विवाद के मुख्य पैरोकार हाशमी अंसारी का निधन 2016 को। कांग्रेस के दिग्गज नेत्री एवं दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित का निधन 2019 को। उड़िया एक्टर विजय महांती का निधन 2020 को। अब बात करते हैं आज ही के दिन मनाए जाने वाले महत्वपूर्ण उत्सव एवं अवसरों के बारे में। आज श्री कलिखो पुल अभिनेता नसरुद्दीन और राजेंद्र कुमार तुली जयंती, श्री बटुकेश्वर दत्त, श्रीमती शीला दीक्षित स्मृति दिवस के साथ साथ आज नेशनल मून डे मनाया जाता है। अब बात करते हैं आज के Current affairs जो प्रतियोगिता परीक्षाओं के दृष्टि से महत्वपूर्ण है। राष्ट्रीय Current affairs में पेगासस यानी कि भारतीय पत्रकारों, राजनेताओं और कार्यकर्ताओं की जासूसी करने के लिए पेगासस सॉफ्टवेयर का उपयोग करना, इसके लिए संसद में विवाद बढ़ गया है। सरकार ने दो श्रेणी में राष्ट्रीय लॉजिस्टिक उत्कृष्टता पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की। आर्थिक Current affairs में श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव के अनुसार अप्रैल जून तिमाही 2020 में शहरी भारत में बेरोजगारी दर 20.8 प्रतिशत रही। चाय का निर्यात 2020-21 में गिरकर 203.8 मिलियन किलोग्राम हुआ। अंतर्राष्ट्रीय Current affairs में संयुक्त राष्ट्र ने इजरायली फर्म एनएसओ ग्रुप द्वारा बनाए गए पेगासस स्पाईवेयर का उपयोग करके दुनिया भर के कार्यकर्ताओं, पत्रकारों और राजनेताओं की जासूसी पर चिंता व्यक्त की। अब बात करते हैं आज के स्पेशल टॉपिक पर। WhatsApp पर छोटी सी गलती पड़ सकती है भारी। दुनिया की जाने मानी इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप WhatsApp आज के समय में हमारे लिए काफी जरूरी हो गई है। अगर WhatsApp को लाइफस्टाइल का हिस्सा कहा जाए तो यह बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। शायद ही ऐसा कोई व्यक्ति हो जिसके पास मोबाइल हो और WhatsApp यूज ना करता हो। लेकिन WhatsApp यूज करने के लिए rule and regulation, term and condition के बारे में शायद ही किसी को मालूम है। WhatsApp का उससे बहुत सावधानी से यूज करना चाहिए, नहीं तो आपका WhatsApp बैंड हो सकता है। मैं आपको बता दूं, WhatsApp अकाउंट को दो प्रकार से अर्थात परमानेंट और टेम्पोररी तौर पर बंद किया जा सकता है। अगर किसी भी व्यक्ति का अकाउंट दोबारा परमानेंट तौर पर अगर प्रतिबंधित कर दिया जाए तो उसे एक्टिव करना मुश्किल है, यानी कि नहीं किया जा सकता है। मगर टेम्पोररी तौर पर बंद कर देने से अकाउंट को रिव्यू होने के बाद दोबारा चालू किया जा सकता है। आज हम आपको बताऊंगा कि किन-किन कारणों से किसी भी व्यक्ति का WhatsApp अकाउंट बैंड यानी कि प्रतिबंधित किया जा सकता है। पहला कारण है फालतू या स्पेस स्पैम मैसेज भेजना। अगर आप किसी यूजर को फालतू message, porn content, child porn content भेजते हैं या फॉरवर्ड करते हैं या फिर साझा करते हैं तो आपका अकाउंट डायरेक्ट प्रतिबंधित किया जा सकता है और आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। दूसरा कारण, थर्ड पार्टी ऐप इस्तेमाल करने पर। अगर आप WhatsApp के साथ किसी थर्ड पार्टी ऐप जैसा WhatsApp मोड, WhatsApp प्लस और जीबी WhatsApp का इस्तेमाल करते हैं तो आपका अकाउंट प्रतिबंधित किया जा सकता है। तीसरा कारण, WhatsApp हैक करने से। अगर कोई किसी का WhatsApp अकाउंट हैक करता है या ऐसे करने की कोशिश करता है तो ऐसी स्थिति में WhatsApp आपका बैन यानी कि प्रतिबंधित किया जा सकता है और साथ ही साथ आपके खिलाफ कड़ी कार्रवाई भी किया जा सकता, सकता है। चौथा कारण, आपराधिक गतिविधियों में शामिल होने पर। आपने कोई बार सुना होगा कि दंगा भड़का-, भड़काने पीछे WhatsApp या सोशल मीडिया पर साझा किए गए मैसेज होते हैं। इस प्रकार की कोई भी मैसेज करने पर सुरक्षा एज-, एजेंसियों की शिकायत पर WhatsApp अकाउंट प्रतिबंधित किया जा सकता है। पांचवा कारण, कॉपीराइट नियम तोड़ने पर। WhatsApp पर किसी भी फिल्म या ऐसी किसी भी प्रकार का कंटेंट साझा करने से जो कॉपीराइट एक्ट के नियम विरुद्ध है तो आपका अकाउंट को प्रतिबंधित किया जा सकता है। इसलिए अंत में यही कहना है, WhatsApp एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है, ज्ञानवर्धक और उपयोगी कंटेंट ही साझा करें। साथियों, इसी के साथ आज के लिए विदा लेता हूं। Video देखने और चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Video को लाइक कर सभी ग्रुप और दोस्तों में शेयर कर दें। अगर आप नए दर्शक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें। नेक्स्ट Video और नई जानकारी के साथ कल फिर मिलेंगे। आपका दिन मंगलमय हो, परिवार के सभी लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे। इसी शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।